तो नमस्कार दोस्तों आज की जो मैं वीडियो में लेकर गये हूँ आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है यह आईसी का हमारे आगे का टॉपिक है तो आज दोस्तों मैं जो सीखने वाला हूँ आपको आईसी के बारे में आगे का टॉपिक आपको सिखाने वाला हूँ जैसा कि दोस्तों मैंने आपको पहले की वीडियो में आपके मुबाइल फोन के अंदर जो सीप्यू आईसी लगी होती है पावर आईसी लगी होती है यह आप देखेंगे तो मतर बोर्ट में जितने भी तरीक सेखने वाले हैं यह मृबाइल फोन में आइसी का अगय का टॉप करता है इस चा क्या came रहता है इसके खराब होने से मृबाइल फोन में प्रॉब्लम आती है तो तो दोस्तों आज हमारा उने वाला है वा किसवावाल होने वाला है मिंटेट और liberal कि त्वाश यह casht Is तो आज हमारों दोस्तों पीफो आई सी के बारे मैं आपको सम्झाने वाला हूं कि अच्छेली दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक उपर पीफो आई सी पीफो आई सी का पूरा नाम होता है पावर प्रिकेंशी रोप में आये सी पीफो आई सी पाहें अचर चलते हैं पीफो आयसी प्लाग ही होती है या इसी सेट में नेटवर्क के सिगनल लाने का करती है या इसी क्या काम करती है मोबाइल फोन में नेटवर्क के सिगनल लाने काम करती है इसकी पहचान के लिए इसकी पहचान के लिए या आईसी अंटीना के पास मोटी सी लगी होती है तो दोस्तों के जैसे मैंने आपको बता है कि पीफो आईसी सेट में पावर फ्रिक्रेंशी ओस्येटर ये पीफो आईसी का पूरा नाम होता है या इसी सेट में नेटवर्क के सिंगनल लाने करने का काम करती है इसकी पहचान के लिए या इसी अंटीना के पास में मोटी से लगी होती है कि फोर्ड की पीफो कि आयताकार कि सेफ में होता है कि सी के पहचान क्या होती है जैसे अगर आप देखेंगे में गोल्डन पास आंगे पिछ zar भी लगा हो सकता है लेकिन उसके अगर आप देखेंगे तो उसकी सेफ जो होती इस तरीके से आयता कार सेफ में होती है मोटा दोनों होता है तो यह हमारा कैसा रहता चोको सेफ में होता है और हमारा जो 4G PFO होता है वो आयता कार सेफ में लगा होता है अच्छा PFOIC जो होती है इसका काम क्या रहता है हमारे मोबाइल फोन में जो अंटीना होता है अंटीना से सिगनल आता है PFOIC के अंदर PFOIC को काम करने के लिए वोल्टेज भी चाहिए होते है 3.7 वोल्टेज तब PFOIC क्या काम करता है अपने अंदर से RX और TX सिगनल को निकालता है यह RX TX सिगनल आगे जाते हैं आगे जाने के बाद फिर 4G PFO के अंदर चले जाते है 4G PFO सिगनल को बूस्ट करके आगे निकाल देता है फिर वो सिगनल आगे नेटवर्क IC, RF IC, WTR के लिए चले आते हैं यह मैंने आपको बता है अंटीना से जो PFO का इस तरीके से कनेक्शन होता है और सभी मुबाइल फोन में PFO IC पाई जाती है PFO IC खराब होने से मुबाइल फोन में नेटवर्क नहीं आते या कॉल लगाने के बाद कॉल कर जाती है या इससे खराब होने से मुबाइल फोन एंसे डेड़ भी हो जाता है या PFO IC से सम्भने जो भी तोटल प्राब्लम आती है नेटवर्क की प्राब्लम आती है और नेटवर्क की प्राब्लम PFO IC से ही आती है तो हम लोग पैचानेंगे कि इसको ब॓र्ट में कैसे पैचानना जाता है मने मधर ब॓र में आप कैसे पैचानेंगे कि define toplice کے Wasp करेंड अब यह दिकले शोब लग बौलते हैं पीजों चला जाता तुम्हेरा फोजी पीजों के अंदर यह फोर्णी पीज़ी पीजों इसे हम लोग बोलते हैं 2G 3G PFO यह लंबा वाला जो होता है इसको 4G PFO बोलते हैं तो यह आपके बोर्ड में पैच यह आटीना लगा है बोल्डर के लगा आटीना तिर यह सिगनल इसके आएगा इसका काम क्या होता है तो मैं आपको आंगे बताता हूँ तो यह PFO IC मुझसे नेटवर्क लाने के लिए काम करती है तो देखें बोर्ड में आपको बताया कैसे पैचानते हैं तो PFO IC में होता है एक्षिली यहां से सब तो अंटीना आता है अंटीने से सिगनल चला जाता है इस अंटीने से सिगनल कंवर्ड होते हुए और आपका चला जाता है यह PFO IC के अंदर है यह PFO IC उन सिगनल को लेती है और इसको PFO काम करने के लिए कैपिस्टिटर के मात्यम से यहां पर वोल्टेज भी इन होता है यह जो वोल्टेज होता है यह 3.7 वोल्टेज होता है और यहां सिगनल आप यह PFO IC के अंदर से 2 सिगनल निकालती है एक सिगनल होता है और चो पर यह Cinel जो लिए खर आगे जाता है और आपके मुबाइल ठाग आने के लिए यह aast्रॉटिर तो यह आपके mobile phone में तुम्हारा जो लगा था 2G, 3GPFO आप इसको कह सकते हैं उसके बाद 4G के लिए 4G के लिए जब आप बोर्ड में देखेंगे तो 4G के लिए आपका यलग से PFO लगा होता है यह 4GPFO कैसे काम करता है 4GPFO को काम करने के लिए इसको भी सेम ऐसे ही वोल्टेज आता है इसको भी काम करने के लिए 3.7 वोल्टेज आते हैं वही वोल्टेज जो यहाँ पर आते हैं वही वोल्टेज यहाँ पर आते हैं इसको काम करने के लिए आरेक सिगनल होते हैं यहाँ से आ जाता है तब आपके mobile phone में 4G network आते हैं तो यह आपका 2G 3G, 4G, PFO में combination होता है उसके बाद से तुम्हारा 4G, PFO पहले काम करता है अगर बहुत ऐसे mobile phone आते हैं जस mobile phone में network ये problem आती है phone में टाबकर नहीं आते हैं कभी आते हैं कभी चले जाते हैं ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मोबाइल फॉन में सबसे पहले बाद अंटीना को चेक करिए मैं आपको बताता हूं कहां पर अंटीना लगा हुआ पहले हैं क्योंकि सिगनल की इसी होती है अगर इसमें से मोस्चर आ जाता है तो सिगनल हमारा डिस्टर्ब हो जाता है इसको बारे में आपको बता रहा हुआ है वीडियो का माध्यम से एक एक करके सारी चीजों को सीखने के बारे में आपको पता चला होगा कि कैसे हम प्याप पैचान सकते हैं कैसे बोट में नेटवर्ट की प्रब्लम हाई कि तो अंटीना के लाइन को हम लोग चेक कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो मैंने आप की सबाएं करके से एक इस समय जोब कर रहे हैं और वो तरेनिंग सेंटर को जोइन करेंगे उन्होंने बताया कि सर मैं एक साल से आपकी वीडियो को देख रहा हूं और वीडियो के माध्यम से के सारी चीज़ों को नोट भी कर रहा हूँ और मुझे इतना वीडियो से समझने को आया है, इतना अच्छा लगा है कि मुझे लगता है कि मैं कोई भी मुबाइल फोन आएगा तो मैं उसको बना सकता हूँ लेकिन मैंने उस तो कभी काम नहीं किया, तो काम ना करने की वज़े से मेरा प्रक्रिस नहीं है, मेरा हाथ अच्छा नहीं है तो हाथ अच्छा ना होने की वज़े से मुझे लगता है कि सर मुझे आपके पास आना ही पड़ेगा और मैं एक साल नौकरी कर लिया, मैं जौब छोड़ने के बाद अपना सीधे काम सीखूँगा, काम सीखिने के बाद अपनी मुबाइल फोन रेपेरिंग के सौप खोलूँगा या अपना काम करूँगा, बाद नौकरी से मुझे छुटी मिल लेगी, क्योंकि सर मैं अंगे के लिए कुछ स्विचर को कोई अच्छा से प्लान नहीं है तो मैं बहुत ऐसे स्टूरेंट से उन लोगों को सजेस्ट करना चाहता हूँ कि जो आज लोग किसी और छित में काम कर रहे हैं, किसी और फिल्ड में काम कर रहे हैं, और अगर वो चाहते हैं अपने आपको अपडेट होना चाहते हैं, लाइफ में कुछ अक्टिवेट करना चाहते हैं, लाभ में सब्सक्राइब कर रहे सकें enos कैंसल मिल जाüst biz embarrassment सब्सु कर दो काम मोबाईल कर बना सकते हैं बहुत सारे ऐसे स्टेंट हैं जो लोगों ने सीख करके आज अपनी मोबाइल फोन दे पेरिंग के दुकान अच्छे से चला रहे हैं जहां पर सजियों 15-20 हजा नोकरी के लिए महताज रहते थे बार जॉब के लिए जाते थे परिसान होते आज अपना बैट करके खुद अपना तसली से आराम से काम करें उनको कोई प्रॉब्लम कोई दिकत वाली बात नहीं है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही और वीडियो के माध्यम से मैंने आपको समझाया कि क्या क्या सारी सीचों को हम लोग कैसे सिखाते हैं है और क्या सिखाने के तरीका होता है कया स्टाेल होता है और किस तरीके से आप जब मेरे पास आएंगे तो ट्रेंइंग लेंगे असी ड्रेंगार पड़ता है यह सागर मार्केट मालोड में है यहां पर आपको दोनों चीज के बारे में आपको सिखाया जाता है तो आप सभी लोग आकर के यहां पर ट्रेनिंग ले सकते हैं आकर के सीख सकते हैं और इस को एक अच्छी opportunity के साथ में लाइब को लेकर के आँगे बढ़ सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो में बने रहे निगी थैंक्यू दोस्तों